नमस्ते दोस्तों, आज जो एक बड़ा मुद्दा हम लोगों के सामने है और जिस पर मुझे आपसे बात करनी है क्योंकि कांफे दिनुवाद आपसे बात हो रही है और ये एक ऐसा इस्यू है जो मुझे लगा जिस पर आपसे बात होनी चाहिए एक बार आप अगर कंफर्म कर दें कि आप ऑडियो चिक ठाक सुन पा रहे हैं तो हम इस बार्चीत को आगे जाही रख पाएंगे तो यह जो मुद्दा है दोस्तों यह UPSC में जो सरकारी पदों पर केन सरकार के उच्छ पदों पर जो निक्तियाप होती है उससे जुड़ा मामला है और जैसा कि आप जानते हैं कि UPSC एक constitutional body है एक समिर्हानिक body है जिसका समिर्हान प्रावधान है और उसका काम जो है वो यह है कि भारत सरकार के लिए नौकर साही का वो चैन करती है तेक तरह से बहुत महत्पूर्ण एक इसका काम है कि जो देश को चलाने वाली संस् और जिससे ही देश चलता है आप समझ सकते हैं कि किस तरह से एक collector जो आम दोर पर IS के अपना first promotion के बाद बनता है एक SP वो कितना महत्पूर्ण होता है तो आगे चल जाते हुए वो जब कमिशनर या SSP, IG, DGP या Joint Secretary, Additional Secretary और Secretary तक बनता है तमाम बड़े क्वापूरेशन में में इन डिरेक्टर और यह सब बनता है कि लोगों एक एक ऐसे अफसर्थ के नीचे 40-50 जार तक सरकारी कर्मचारी होते हैं तो यह UPSC का जो काम है का सिविल सर्विस के अफसरों का जो चैन है यह बहुत महत्पूर्ण है और यह तरह से देश को चलाने वाली जो प्रमुक जो एक तरह से जहां पर नीतियां बनती है नीतियां लागू होती है उसकी संस्ता है तो UPSC जिस तरह से इस नौकर्साहिल का चैन करता है इस पर कड़ी नजर हम सब की होनी चाहिए हर साल अवरेज अगर आप देखें आजादी के बाद से तो आम तौर पर एक हजाद प्लस माइनस दो सो क्यास पास मतलब आठ सो से लेके रेंज आप मोटे तोर पर रख लिए बारा सो चौदा सो तक अफसरों का सिविल सर्विस के अफसरों का चैन इसके नोडल जो मिनिश्ट्री है वो डियो पीटी है उसको इस काम को करना होता है अब यह जो पूरा पूरी नियुक्ति है इस पर चुकी कड़ी निगाह लोगों को रखनी चाहिए कि कपसर इतना पाथफूल होता है और यह आप समझे कि इतनी इस नौकरी की इतनी आप अ पहुमियत का अंदाजा लगाई ए कि 11-12,00,00,00 तर लोग कई बार आप वो इसके पिलिंट्स के एक्जाम के लिए तयारी करते हैं, कई-कई लोगों की जिंदगियां खब जाती हैं, बहुत शरम करते हैं, बहुत नहित करते हैं, बहुत लगन से लोग इसकी तयारी करते है तो इसके में जो नियुक्ति का तरीका है इसमें एक महा घुटाला सामने आया है अब दिल्चस्प ये है कि UPSC ने अपने अब तक के इतिहास में आ जा दी के समय से UPSC है इस देश में तो UPSC अपने पूरे इतिहास में पहली बार किसी घुटाले पर एक सफाई देती है और ये सफाई दी जाती है 6 अगस्त को कि हम कोई घुटाला नहीं कर रहे हैं हम नियमों के तहट नियुक्तिया कर रहे है ताब समझे कि सोसल मीडिया पर जो इसको लेकर जो विवाद उठा वो कितना महत्पूर्ण है कि UPSC को खुद सामने आकर इसकी सफाई देनी पड़ी अब ये मामला क्या है इसक अब जाए और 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 भी सारे लोग देखिए अपने रामावतार मीना जी है आशीस खुसरे जी है कमलकांत गुर्वे जी है बहुत सारे लोग इसको देख रहे हैं पुछ लोग जो यूपीजी के एप्लिकेंट्स हैं उनको इसको बारे में बहुत अच्छे से मालूम होग उनके अपने कोचिंग सेंट्र वगर में इस घोटाले की चर्चा भी जाहिर है जो इस घोटाले की पहली अगस्त में चली चर्चा से वाकित है उनको मालूम होगा कि यह गोटाला क्या है लेकिन मैं सुरू कर रहा हूँ उन लोगों के लिए जो इस घोटाले के बारे में प उसकी सीटें जो है वो लूटी जा रही है इस साल का मैं उदाहरन दे रहा हूं उसके वाद फिर आपको एक नॉर्मेटिव आइडिया के तौर पर मैं आपको सारा मामला सामने आया है इस साल केन सरकार ने UPSC को कहा कि आप 927 अफसर हमें चाहिए वो अलग-अलग IAS, IPS और IFS और यह अलग-अलग काटिग्रीज से सब मिलाकर हमें 927 अफसरों के लिष्ट भेजिए UPSC का काम सिर्फ यह था कि वो सेलेक्शन करके एक लिष्ट 927 अफसरों की 927 अफसरों की वो सरकार को भेज देती और सरकार उसको नियुक्त कर लेती यह होता एक फेर और ट्रांस्पेरेंट तरीका लेकिन UPSC का जो रिजल्ट आता है 4 अगस्त को पिछले साल UPSC 927 लोगों की लिष्ट सरकार को नहीं भेज दी है इसके जगा UPSC क्या करती है 829 लोगों की एक लिष्ट भेज दी है कि इन लोगों का हमने सेलेक्शन किया है और आप इनको नियुक्ति दे सकते हैं तो इस त 227 लोग जो चुने जाने थे के इन सरकार में जिने लिष्ट को जितने लोगों को लिष्ट भेजने के लिष्ट से कहा था उसमें से 397 लोग जनरल कटेगरी के होने थे 83 लोग UWS के होने थे 251 OBC के होने से 119 SC के और सरसट ST के होने थे अब UPSC जब लिष्ट भेज रही है तो 68 67 सरसट ST के बदले में सरसट की लिष्ट भाले भेजती है से 129 के बदले में 139 की ही लिष्ट भेजती है OBC के 251 की जगा 251 की लिष्ट भेजती है represented 83 83 की लिष्ट भेजती है बढ़ा घुवडा ला काहां होता है जनरल की 397 की जगा 304 की ही लिष्ट UPSC यहां पर भेज रही है अब ये जो पुरा मामला हुआ जब जब आपको कहा गया कि 927 की लिष्ट भेजिए तो आपने 829 की ही लिष्ट क्यों भेजिए दरसल हुआ क्या है दोस्तों कि पिछले साल इस साल और इससे पहले के हर साल में यह जो जनरल मेरिट लिष्ट है इसमें SCST OBC के लोग बड़ी सेंख्या में चुने जाते हैं अब आपको 397 में 91 कंडेट ऐसे हैं जो कि SCST OBC के हैं अब UPSC को कोई ऐसा तरीका निकालना है जिससे की यह 91 लोग बाहर हो जाए और यहां पर फिर जनरल कटेगरी जो है वहां पर फिर अपरकास्ट के लोग आ जाए तो एक तरह सी UPSC की मनसा यह है कि जो जनरल कटेगरी है उसको अपरकास्ट के टेगरी बना दिया जाए 40% रिजर्वेशन अपरकास्ट को दे दिया जाए 15% आवादी को जो कि EWS क्योंकि उसमें SCST OBC के लोग ऐसे ही नहीं आ सकते हैं तो 10% रिजर्वेशन तो आपने जो अपरकास्ट है उसको ऐसे ही दे दिया इसके अलावा जो 40 परसेंट है उसको भी वो अपरकास्ट के लिए रिजर्व करना चाहते हैं यह है कुल मिलाकर इस पूरे आइडिया के पीछे की फिलोसफी आपको मैं इसको एक एक हजार लोगों की नियुक्ति होनी है एक हजार की नियुक्ति होनी है तो जाहिर है कि उसमें 400 जो हैं वो जन वो SCI एगा और 75 STI एगा यह इस तरह से इसका पटवारा होना चाहिए अब अगर 400 जो जनरिल मेरिट है उसमें अगर 100 लोग SCST OBC के आगए तो अब UPSC की प्रावलम यह है कि उसकी दृष्टी स्पार में है यहां पर है कि जो जनरिल मेरिट है उसमें जो SCST OBC के हैं उनको बाहर किया जाए यह कुल फिलोसोफिकल आइडिया जो है वो उस पर काम UPSC कर रहा है कि कि किसी भी तरह से जो जनरिल मेरिट में जो लोग आ जा रहे हैं SCST OBC के उनको वापस अपनी कटेगरी में धकेल दिया जाए ताकि जो इनकी अपनी जिसको वो मान रहे है कि जनरिल करेगरी है वो अपर कास्ट करेगरी है इसमें हम किसी और को आने नहीं देंगे यह है उल्खोटाला अब इसकी कार्ट कैसे निकालता है UPSC में क्या घपला कर रहा है अब वो जब यह लिस्ट आ जाती है 839 की और इसके अलावा एक कॉंसलिडेटेट लिस्ट वो 182 की जारी लिस्ट के हैं अब जो जिन लोगों का नाम UPSC नहीं किया है अपनी फर्स्ट लिस्ट में 91 की उसकी उसका रिजल्ट जो है चार अगस्त के बाद चार जन्वरी 2021 को उनका रिजल्ट आता है और उसमें 91 में 71 लोग 73 73 73 लोग जो है वो अपर कास्ट के जनरल कटेगरी से होते है यह जो लोग 91 लोग इसमें सेस्ट और OVC के आने चाहिए थे इसके जड़ा 73 सीटे निकालकर बलकि एक और EWS को भी जोड़ लें तो 74 सीटे जो है उन्होंने यहां पर अपरकास्ट को दे दिये यह है कुल मिलाकर घुटाला इसको आप अगर कोई जटिलता है और इसमें सरकार इसको लेकर कितनी चिंतित है लगातार गलरिफिकेशन सा रहे हैं OVC कमिसंट में इस पर चर्चा हो रही है और बहुत बड़ा मुद्दा है और इसको इसमें आप समझे कि हर साल अगर 100 सीटों की चोरी हो रही है कभी 70 कभी 80 कभी 100 इस तरह की चोरी हो रही है और इसक इसनों के आयोग भी देर सबेर UPSC का ही तरीका अपना लेंगे और इस तरह से वो जो सीटों की चोरी है वो होगी UPSC इसके लिए जो इनका सर्विस रूल है इनका रूल नंबर 16 जो अगर आप UPSC का पढ़ेंगे तो उसमें आपको यह दिखेगा कि 16, 3 & 4 जो है उसमें इन नियम उन्हें खुद बनाया है नियम यह है कि अगर आप CST-OBC के हैं लेकिन आप अगर जनल मेरिट में आगये हैं तो और जनल मेरिट में अगर आपका रैंक तुदा नीचे है तो अगर आप अपनी कटेगरी में वापस लोट जाते है तो आपको अच्छी सर्विस मिलेग अगर आपको IS चाहिए तो IS मिलेगा, IPS चाहिए तो IPS मिलेगा, यह जो एक ब्यत्ति का इंट्रेस्ट है, उसको वो अफ्रंट कर दे रहे हैं और यह कह रहे हैं कि आप अपनी कटेगरी में लौट यह तो आपको अपनी अच्छी सर्विस मिलेगी, और जैसे ही आदमी यहां से अपनी जनरल मेरिट से निकल कर अपनी कटेगरी में लौटता है, तो एक सीट जो खाली होती है, वो उस कटेगरी से न भरके उसको वो जनरल मेरिट से भर देते हैं, जो अक्सर अपरकास्ट का केंड़ेट होता है, यह काम मोधी सरकार में बेधरब परा है, लेकिन अब मेडिया का समय है, पहली बार इसको लेकर इतनी चर्चाएं हो रही है, पहली बार इतनी बात हो रही है, आपको ट्वीटर पे दो दिन लगाता है, ट्रेंड भा करीब करें, उस पर तीन लाग से जादा लोगों ने ट्वीट किया, तो यह पुरा जो मामला है, यह अब धिर पढ़ेगा, पार्लेमेंट में हंगामा होगा, तो सरकार ने क्या किया कि एक इस मामले को वो सुप्रीम कोट में ले दई, और एक जजमेंट आता है, 2010 में, साथ में 2010 में, यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेस रमेज जैन केस में, और उसमें सुप्रीम कोट, जो कि आप जानते सरकार के साथ, एलायंड होती है, सरकार सक्राइप हुआ कई बार सुउदा आक साथ से इसे स्ट्रृट मेंुआ, या रौश्टर मामले में, सरकार में, कामिल्व करके अब तो यहां पर फैसला हैं क्या कर सकते हैं एक में सरकार क refers क्योंकि यह union of India versus sir ames jan का case है तो इसमें पार्टी कौन है union of India भारस्रगार पार्टी क्या भारस्रकार ने परीम पड़ीय चाहिश आया तो उन्हों ने से स्थी ओबीसी के पक्षमें दलील दी या परकास्ट के पक्षमें दलील दी उन्हों के पक्षमे दलील या रिजर्वेशन के खिलाग दलील दी तो हम देखेंगे अगर उस जज्जमेंट को आप पढ़ेंगे उनियोन आफ इंडिया वर्सेस रमेश जैन आप सुप्रीम कोट की वेब साइट पर इसको देख सकते हैं साथ मही 2010 का तेसला है तो इसमें पाएंगे क पूर्ट में जब भारत सरकार जाती है तो भारत सरकार वहां पर रिजर्वेशन के खिलाग दलील देती है और वो यह देती है दलील कि हमारा जो नियम है कि SCST OVC को जिस तरह से जिस तरह से यह उस कटेगरी के अंदर फंसा के रख देना है ताकि जो जनरल मेरिट है वो 6th अगस्त को इसका clarification दिया है वो clarification क्या है वो यह बता रहे हैं कि for recommendation to the services post under civil service examination the commission strictly goes by the rule of examination as notified by the government of India अब देखें कि यहाँ पर party जो है वो सुप्रीम कोट नहीं है government of India ने एक rule notify किया है और 927 vacancies के बदले में जो 829 candidate का वो list जो जारी कर रहे है वो rule 16.4 और 16.5 के ताहत है तो यहाँ पर आप देखिए तो एक तरह से UPSC ये बात तो सहीं कह रही है को नियमों के ताहत कर रही है लेकिन घुटाला तो नियमों में है आपने नियम ऐसे बनाए है कि आप मजबूर कर रहे हैं SC, ST, O, B, C के merit में आगे कंडेट को कि आप अपनी कटेगरी में जाए ताकि हमारी जो बाकी की सीटें हैं वहाँ पर हम अपरकास को वो सीटें दे सकें